नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में और मैं आपके साथ विदिशा शांडिल्य। भारत में आतंक फैलाने की पाकिस्तानी साजिशों का एक बार फिर पर्दाफाश हुआ है। गत दिनों गिरफ्तार हुए जैश ए मोहम्मद के आतंकी ने खुलासा किया है कि कैसे पाकिस्तान भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल पर पैनी नजर रखे हुए है। इसके लिए पाकिस्तान ने डोभाल के दफ्तर की रेकी तक कराई। जैश ए मोहम्मद के आतंकी ने बताया कि उसने पाकिस्तान स्थित हैंडलर के निर्देश पर राजधानी में सरदार पटेल भवन और अन्य अहम ठिकानों की जासूसी की है। इस खुलासे के बाद राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल के दफ्तर और आवास के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है। उल्लेखनीय है कि अजीत डोभाल भारत के सबसे अधिक प्रोटेक्टेड शख्सियतों में से एक हैं। वे 2016 की उरी सर्जिकल स्ट्राइक और 2019 बालाकोट अटैक के बाद से ही पाकिस्तान से संचालित होने वाले आतंकी समूहों के निशाने पर रहे हैं। इस मामले से जुड़े एक अधिकारी ने कहा कि एन एस ए अजीत डोभाल को संभावित खतरे से सुरक्षा एजेंसियों और गृह मंत्रालय को अवगत करा दिया गया है। बता दें कि सरदार पटेल भवन में ही अजीत डोभाल का दफ्तर है। दिल्ली और श्रीनगर के अधिकारियों ने कहा कि जैश के आतंकी हिदायतुल्लाह मलिक से पूछताछ के दौरान अजीत डोभाल के कार्यालय की जासूसी वाले वीडियो के बारे में जानकारी मिली। बता दें कि शोपियां निवासी इस जैश ऑपरेटर मलिक को 6 फरवरी को गिरफ्तार किया गया था। मलिक के खिलाफ जम्मू के गंग्याल पुलिस स्टेशन में एक केस दर्ज किया गया है। मलिक, जो कि जैश फ्रंट समूह लश्कर मुस्तफा का प्रमुख है, को अनंतनाग में गिरफ्तार किया गया था और उसके पास से हथियार और गोला बारूद बरामद किए गए थे। मामले से जुड़े लोगों ने बताया कि हिदायत मलिक ने पूछताछ के दौरान बताया कि वह 24 मई 2019 को एन एस ए के कार्यालय सहित केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के सुरक्षा विस्तार की जासूसी वाला वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए फ्लाइट से श्रीनगर से नई दिल्ली आया था। उसने एन एस ए के दफ्तर की रेकी करने के बाद रिकॉर्ड किए गए वीडियो को व्हाट्सएप के जरिए पाकिस्तान स्थित हैंडलर को भेज दिया था। दिल्ली में रेकी करने और वीडियो पाकिस्तान भेजने के बाद वह बस से कश्मीर लौट गया। उसने जम्मू कश्मीर पुलिस की पूछताछ में स्वीकार किया कि उसने समीर अहमद डार के साथ 2019 में गर्मी के समय सांबा सेक्टर सीमा क्षेत्र की भी रेकी की थी। अहमद डार वही है जिसे 21 जनवरी 2020 को पुलवामा आतंकी हमले में शामिल होने के आरोप में गिरफ्तार किया गया था। जानकारी के अनुसार मलिक ने मई 2020 में एक आत्मघाती हमले के लिए एक ह्युंडई सेंट्रो कार दी थी और उसने स्वीकार किया कि उसने तीन अन्य जैश आतंकवादियों इरफान ठोकर, उमर मुश्ताक और रईस मुस्तफा ने शोपियां में नवंबर 2020 में जम्मू कश्मीर बैंक के कैश वैन से 60 लाख रुपए लूट लिए। जैश ऑपरेटर ने हैंडलर सहित पाकिस्तान में अपने 10 संपर्क के नामों, कोड नामों और फोन नंबरों का भी खुलासा किया है।
जम्मू कश्मीर पुलिस ने सुरक्षा एजेंसियों को ब्यौरा उपलब्ध करा दिया है। उसके दो कॉन्टैक्ट बाद में शोपियां और सोपोर में मारे गए अधिकारियों ने कहा कि मलिक ने पूछताछ के दौरान अपने बैकग्राउंड के बारे में विस्तार से बताया कि वह 31 जुलाई 2019 को हिजबुल मुजाहिदीन में शामिल हुआ था। फरवरी 2020 में जैश में आने से पहले जैश के लिए ओवरग्राउंड वर्कर के रूप में काम किया और फिर उसी साल अगस्त में एक अलग आतंकी फ्रंट ग्रुप खड़ा किया। आतंकी मलिक ने बताया कि उसने बिहार से एक कोकरनाग निवासी जन मोहम्मद टीएल, छपरा निवासी मुश्ताक आलम और एक अन्य शोपियां निवासी मुदाबिर मंजूर के माध्यम से सात पिस्तौलें खरीदी। उसने ये भी स्वीकार किया कि उसने जैश ऑपरेटर आशिक अहमद नगरू को दिसंबर 2018 और जनवरी 2019 के बीच सांबा सेक्टर के माध्यम से भारत से भगाने में मदद की थी। भारतीय सुरक्षा एजेंसियों के वरिष्ठ अधिकारियों ने कहा कि उन्होंने अजीत डोभाल को लेकर जैश के नापाक मंसूबों को काफी गंभीरता से लिया है और एनएसए के खतरे को ट्रैक करने का प्रयास किया जा रहा है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.